अब नमस्कार में गुपतेश्वर पांडे अभी लंदन में हूँ और एक कांफरेंस था यहां तीन चार पांच अभी खतम हुआ है अभी तो यहां लगभग तीन बज़ रहे हैं दीन के आपके इहां में समयता हूँ आठबज रहा होगा भारत में बहुत लोग जिद थी अपने मित्रों की सुचिंत को कि मैं यहां सुनके लिया कुछ कहूँ पहली बार नहीं यहां हूँ कई बार आया हूं लंदन और जब भी आया हूँ तो एक ही बा को में इतना चोटा देश है यह कि अगर अंडिवाइड बिहार को अंडिवाइड डिवाइड यूपी को हमें एक साथ जोड़ दें तो उससे बड़ा नहीं होगा यह पूरा यूप के लेकिन इसके बावजूद इतने छोटे से मुल्क के लोगों ने दुनिया के आधी अबा करता रहा है और मैं जब भी आया हूँ तो इस सवाल का जवाब भूने की कोशिश की है और अंत में अब बाते तो बहुत हैं लेकिन संच्छेप में अपने लोगों को यह कहना चाहूंगा हिंदुस्तान के लोगों को विहार के लोगों को और खास करके नौजवानों को यह ही खास बात है यहां के लोग अपने देश से बहुत प्रेट करते हैं बहुत महबत करते हैं बड़ी देश वक्ती है कूट कूट करके भरी हुई है और यहां के लोग जात के नाम पर आपस में नहीं लड़ते मजभ के नाम पर आपस नहीं लड़ते आपस में इर्शा नहीं है द्वेस नहीं है गली की, इनली की, जگह की, जमीन की, दुकान की, मकान की लड़ाई में अपनी उल्जा नहीं लगाते हैं. अब परपटी का माध्य तो यहां भी है, यहां के लोग ज्यादा मिठीरिलिस्टिक हैं, एक एक उपे का हिसाब रखते हैं के एक हॉण का हिसाब के फरी हुई है इनमें समय का खती ज्ञान है बहुत ही अनुसासन है hasn Express की कीमत भूब हरी करते हैं लोग और तीसरी बात अनुसासन कुट कुट करके भरा हुआ है लोग कानून का पालंप दो compost करते नहें सबसे बड़ी बात ए यह अपने चोटा करेचा है जाडू लगाने वाला हो या दो दुकान में मजदूरी करने वाला आदमी हो, हो भी आदिक काम से रोटता है और सणक पर जब चलता है तो यहां के किसी बड़े आदमी के बराबरी में होता है, कोई भेद नहीं है. तो ये समानता की भावना है, आपस में प्रेम है, सदभाव है, मुहबत है, दिस्वक्ती है, अनुसासन है, कानुन के परती इज़त का भाव है, हमारे यहां यह सब चीज़े नहीं है, माफ किजिएगा बुरा लगेगा लेकिन यह सच है, अनुसासन की कितनी कमी है, वो घर से शुरू किजिए और समाल तक और हर जगा आप देखिए, स्कूल में क्या होता है, घर में क्या होता है, गाउं में क्या होता है, कानुन के लिए या तो दिरी में इज़त हो, या कानुन का भाव हो, कभी सासन चलता है, यहां कानुन का भाव भी है, और कानुन के लिए लोग के लिए बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइ और अपने जमाने के बहुत बड़े करांतिकारी समाज सुधार कर रहा हैं तो मैं उनको सर्धांजली देने के लिए मैं उनको प्रणाम करने के लिए वहां हमारे जुमित्रहुन से बिलने के लिए कई सब कारोंगों से मैं जा रहा हूँ और जाते जाते ये बात मेरे खाल में आई और लोगों ने बहुत जिद की भारत से कि आप कुछ वहाँ से बोलिये तो मैं बोल रहा हूँ और सब को कह रहा हूँ कि हिंदुस्तान बहुत खुशूरत है लंदन अच्छा होगा पेडिस अच्छा होगा अमेरिका अच्छा होगा, कनेड़ा अच्छा होगा, जापान बहुत बिक्सित होगा सब्देसों में गया हूँ मैं, सबको देखा है मैंने मैं जब सिवील अवेशन में था, बहुत घुमने का मौकामिला है लिए पूरी दुनिया घुमने के बाद मैं एक कह सकता हूँ और बड़े विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि सारे जहां से अच्छा ये हिंदोस्ता हमारा, हमारे हिंदुस्तान से अच्छा कुछ भी नहीं है केवल हम जाद के नाम पर लड़ना चोड़ दें, केवल हम मजहब के नाम पर लड़ना चोड़ दें हम गली के लिए, नली के लिए, छोटी छोटी बातों के लिए लड़ना चोड़ दें हम अपने जिवन में अनुसासन लाएं और आपर समय प्यार मुहब्बत के साथ रहना सीख जाएं तो हिंदुस्तान से खुब्सूरत मुल्क स्पूरी दुनिया में नहीं है और मैं यहां से इतना ही कह करके अभी राजते में हूँ आप देख रहे होंगे बरसा भी हो रहे हैं मैं सामने आपको रोड भी दिखा रहा कि यह ब्रिश्टल जा रहा हूं और आज मैं ब्रिश्टल जा करके और राजा राम मुहनराय जी के मुर्दी पर जहां हो रहते थे उसका दर्सम करके उनको प्रणाम करके वहां से मैं आक्सफोर्ट चला जाओंगा